CIET NCERT द्वारा प्रस्तुत है ये कार्यक्रम लंच ब्रेक भाग 2। चलिए जरा हम भी तो सुने आज क्या बातें कर रहे हैं गुड्डू और उसके दोस्त।
आदि, आज क्या दिया है मम्मी ने टिफिन में?
मैं तो आज फ्राइड राइस लाया हूँ, तू बता तेरे टिफिन में आज क्या है?
सरप्राइज पेश है आपके प्यारे दोस्त मिट्टू की ओर से नजराना, जिसे देखकर आपके मुंह में पानी आ जाएगा। ढन चाउमीन।
अरे मिट्टू, तुझे पता नहीं है जंक फूड सेहत के लिए ज्यादा अच्छे नहीं होते। तेरी जगह मैं होता ना तो मैं ये नूडल्स कभी नहीं खाता। मैं हेल्थ कॉन्शियस हूँ।
अच्छा, तू बड़ा हेल्थ कॉन्शियस बन रहा है। भूल गया लास्ट फ्राइडे तू भी नूडल्स ही लाया था। 900 चूहे खा के बिल्ली खम्मा नोचे। क्यों भाई, तुम सब ऐसे क्यों हंस रहे हो? ऐसा भी क्या कह दिया मैंने?
अरे नहीं नहीं, हमारे स्कूल का सबसे इंटेलिजेंट बॉय कभी कुछ गलत कह ही नहीं सकता।
Thanks Latika.
मगर जो कहावत तुमने यहाँ यूज की है वो जरा सी गलत है।
क्या कहावत? मगर मैंने तो मुहावरा कहा था।
My dear मिट्टू, सच सच बताना, ये लाइन तुम कहाँ से सीख के आए?
हाँ, मैं वो ना, मैं तुम सबको अपनी नॉलेज से इम्प्रेस करने के लिए कुछ मुहावरे याद कर कर आया था, पर लगता है जरा
भूल गया।
इसलिए कहते हैं कि नकल के लिए भी अकल की जरूरत होती है।
मतलब
मतलब ये कि
तो कुछ कहावतें रट के तो आ गया, मगर यहाँ आके तेरे दिमाग में पक गई कहावतों की खिचड़ी।
ओह नो,
मिट्टू, किसी बात को रटने से अच्छा है उसे समझ लेना। जो बात एक बार समझ में आ जाती है वो फिर दिमाग से कभी नहीं जाती।
सॉरी दोस्तों, मैं वादा करता हूँ आगे से मैं हर काम रटने की जगह समझ कर करूँगा। अब मुहावरे तो हम सभी जानते हैं, पर ये कहावतें क्या चीज़ हैं?
सुनो मेरे दोस्त मिट्टू, लोकोक्ति या कहावत लोगों की ही कही बातें होती हैं।
फिर तो मैं भी कुछ कहूँगा, कहावत बन जाएगी।
अरे हाँ हाँ, बनाया तो है अभी तूने दो कहावतों का जोड़ा।
ओहो, पहले मेरी पूरी बात तो सुन लो।
हाँ हाँ,
कहावतें दरअसल मुंह बोली बातें होती है।
एक ने कहा, दूसरे ने सुनी, और फिर दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, और इस तरह कई लोगों में मशहूर हो जाती हैं ये बातें।
इसीलिए इन्हें लोकोक्ति भी कहा जाता है।
अच्छा
कहावत अपने आप में सार समेटे हुए रहती है।
अच्छा, ऐसी कोई कहावत बताओ ना पिंकी।
तुमने राम और रावण की कहानी तो सुनी ही होगी। रावण को मारना आसान नहीं था।
मगर रावण के भाई विभीषण को ये भेद पता था।
अरे मुझे आगे की कहानी भी पता है। फिर विभीषण ने राम जी को बता दिया कि रावण को मारना कैसे है और राम ने लंका पहुंच के रावण को मार डाला। मगर पिंकी, इसमें कहावत कहाँ है?
ओहो, क्योंकि विभीषण रावण का ही भाई था, तो उस वक्त से ये कहावत मशहूर हो गई कि घर का भेदी लंका ढाए।
ओहो, अब मैं समझा। जब पिछले क्लास टेस्ट में मेरे मार्क्स कम आए थे ना, तो इस आदि ने मेरे घर पे जाके बता दिया, घर का बेदी लंका ढाए। तुम लोगों की वजह से मुझे यह भी समझ आ गया कि कहावतें होती क्या हैं। अब ये भी बता दो कि मैंने कहाँ पर गलती की थी।
अरे मिट्ठू, तुमने दो कहावतों को एक साथ जोड़ दिया। एक कहावत है 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली, जिसका मतलब होता है खुद गलत काम करके सीधे बनने का नाटक करना।
और दूसरी कहावत है खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, जिसका मतलब होता है अपना गुस्सा किसी और पे निकालना।
ओहो, अब समझ में आया मुझे कि मैं कहाँ पे गलती कर रहा था।
अच्छा, बहुत हो गई पढ़ाई की बात, अब जरा अपना आलू का पराठा भी तो इधर ला।
हाँ देती देती हूँ, पहले तो अपना फ्राइड राइस दे।
एक तरफ फ्राइड राइस और दूसरी ओर आलू के पराठे। आज तो आदि के दोनों हाथों में लड्डू हैं।
आलू के पराठे लेके आई है। मालूम है मैंने इसे बोला था।
अभी आप सुन रहे थे कार्यक्रम लंच ब्रेक भाग 2। प्रतिभागी कलाकार थे अभिनव, अर्जुन, तनुश्री, रचना और वरुण। ध्वन्यांकन बटिलैंग लिंगदोह और शानू मुक्सीम। आलेख, निर्माण, निर्देशन और ध्वनि संपादन मयंक थपलियाल तथा प्रस्तुति CIET NCERT।